हेलो, नमस्ते students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में वेंगी के चालुक्य शासकों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, चालुक्य राजवंश के बारे में हमने आपको पहले पढ़ाया है, चालुक्य राजवंश कौन सा राजवंश था और इसने इतिहास में क्या सहयोग दिया, इसके बारे में संक्षिप्त वीडियो हमने बनाया था। और उसके बाद जो चालुक्यों की तीन शाखाएं हैं उनमें जो सबसे पहली शाखा थी बादामी या वातापी के चालुक्य, उनके बारे में हमने आपको कम्प्लीटली पढ़ा दिया है। तो पहले वाले वीडियोस को ध्यान से देखिएगा, चालुक्य राजवंश के बारे में आपको अच्छे से जानकारी प्राप्त होगी और एग्जाम की दृष्टि से भी ये टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था चालुक्य, जो बादामी के चालुक्य राजवंश है, चालुक्य हैं, उनका जो अंतिम शासक था कीर्तिवर्मा सेकंड, उसके बारे में हमने जानकारी प्राप्त की थी। तो देखिएगा, शॉर्ट रूप में हम आपको यहाँ पे थोड़ा रिवाइज करवा देते हैं। जो चालुक्य राजवंश है ये दक्षिण भारत का एक प्रमुख राजवंश था और चालुक्य राजवंश है इसके अलावा भी दक्षिण भारत में जैसे राष्ट्रकूट हैं, चोल हैं, पल्लव हैं, ये भी थे। इन, इनके बारे में भी हम आपको आगे पढ़ाएंगे। तो देखिएगा, जो ये चोल हैं और जो चालुक्य हैं और पल्लव और राष्ट्रकूट, इन सभी में लड़ाइयाँ होती रही थी और कभी किसी का शासन आता है तो कभी किसी का शासन आता है। इन्हीं सब चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में भी पढ़ेंगे। तो देखिएगा, जो चालुक्य राजवंश है ये इसकी तीन शाखाएं थी। एक थे वाता, वातापी या बादामी के चालुक्य, और दूसरी शाखा थी वेंगी के चालुक्य, तीसरी थी कल्याणी के चालुक्य। तो जो वातापी या बादामी के चालुक्य, इनकी राजधानी वातापी और बाद में बादामी हुई थी। और इसका जो उदय है वो कर्नाटक बीजापुर में हुआ था। इसका जो संस्थापक था वह पुलकेशिन फर्स्ट था, ठीक है। और इसके जो प्रमुख शासक थे उनके बारे में भी हमने काफ़ी कुछ पहले पढ़ा है, मैं यहाँ पे आपको इतना ही बताऊंगी इसके बारे में। अगली जो शाखा है चालुक्यों की वो है वेंगी के चालुक्य, जिनको पूर्वी चालुक्य भी कहा गया है। ये आंध्र प्रदेश में थी और इसका जो संस्थापन करता है वह है पुलकेशिन सेकंड का जो भाई था छोटा, वो आपका कुब्ज विष्णुवर्धन था। और उसके बाद आते हैं चालुक्यों, चालुक्य कल्याणी के चालुक्य। ये पश्चिमी बंगाल में थे और इनकी स्थापना तैलप द्वितीय ने राष्ट्रकूट शासक कर्क को हराकर की थी, ठीक है। तो जो कल्याणी के चालुक्य हैं इनके बारे में हम आपको आगे पढ़ाएंगे। फिलहाल हम वेंगी के चालुक्यों के बारे में पढ़ते हैं। तो देखिएगा, जो वेंगी के चालुक्य हैं इनकी जो स्थापना है ये कुब्ज विष्णुवर्धन ने की थी, ठीक है। और वेंगी यानी कि पूर्व, ये जो वेंगी है ये क्या था, तो पूर्वी आंध्र प्रदेश में ये आ, मतलब जो भाग है वे पूर्वी आंध्र प्रदेश अर्थात जो कृष्णा नदी और गोदावरी नदी है, इसके बीच जो आंध्र प्रदेश का भाग है उसे वेंगी कहा गया है। और ये पूर्वी चालुक्य थे और जो वेंगी है ये पूर्वी चालुक्यों की राजधानी था, इसलिए वेंगी, इनको वेंगी के चालुक्य भी कहा गया है। और जो ये आपका कुब्ज विष्णुवर्धन है, ये वातापी का जो वातापी अर्थात जो बादामी के जो चालुक्य उनका सबसे जो पराक्रमी शासक था, जो चौथा सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था पुलकेशिन सेकंड, इसका ये छोटा भाई था। तो जिस समय पुलकेशिन सेकंड ने दक्षिणापथ में अपने विशाल साम्राज्य की स्थापना की, उसने अपने छोटे भाई कुब्ज विष्णुवर्धन को वेंगी का शासन करने के लिए नियुक्त किया था। और इस समय विष्णुवर्धन की स्थिति प्रांतीय शासक के समान थी, ठीक है, अर्थात वह पुलकेशिन सेकंड के आदेश अनुसार ही कृष्णा नदी और गोदावरी नदी के मध्यवर्ती प्रदेशों पर शासन कर रहा था। तो विष्णुवर्धन का जो पुत्र था जयसिंह फर्स्ट, उसने अपने आप को पुलकेशिन सेकंड से स्वतंत्र कर लिया और इस प्रकार पूर्वी चालुक्य वंश का उदय होता है। और ये जो पूर्वी चालुक्य शासक हैं इनको वेंगी के चालुक्य भी कहा गया है और इनका राष्ट्रकूटों के साथ काफी लंबे समय तक युद्ध होता है और लास्ट में ये जो वेंगी के चालुक्य हैं इनका जो चोल राजवंश है उसमें विलय हो जाता है, ठीक है, क्योंकि चोल हैं वो भी एक शक्तिशाली राजवंश था और चोलों के चोलों के और वेंगी के चालुक्यों के भी युद्ध होते हैं, राष्ट्रकूटों के साथ भी इनके युद्ध होते हैं। और जो बादामी के चालुक्य थे उनका पल्लवों के साथ युद्ध हुआ था और अब जो वेंगी के चालुक्य इनके साथ राष्ट्रकूट शासकों से युद्ध होता है और लास्ट में चोलों के साथ, और फिर चोल चोल इनको अपने अंदर शामिल कर लेते हैं। तो ये छोटी सी कहानी है वेंगी के चालुक्यों की और कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं। तो हमने इस वीडियो में वेंगी के चालुक्यों चालुक्यों के जो शासक हैं, वेंगी के चालुक्यों के जो शासक हैं उनके बारे में वीडियो बनाया है कि भाई कौन से शासक के काल में कौन सा राष्ट्रकूट शासक था और किसके किसने मतलब कौन सी उपाधि धारण की, इन्हीं सब बातों के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो देखिएगा, वेंगी का प्राचीन राज्य आधुनिक आंध्र प्रदेश की कृष्णा तथा गोदावरी नदियों के बीच स्थित था। वेंगी की पहचान गोदावरी जिले में स्थित पेड वेगी नामक स्थान से की जाती है, ठीक है। वातापी के प्रसिद्ध चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने इसे जीतकर अपने छोटे भाई कुब्ज विष्णुवर्धन को यहाँ का उपराजा बनाया था, ठीक है।
पुलकेशिन सेकंड के बारे में भी हमने आपको पहले वीडियो दिखाया था और इसके बारे में हमने डिटेल से आपको पढ़ाया भी था, ठीक है। ये जो उत्तर में हर्षवर्धन है उसको पराजित करता है, दक्षिण में ये पल्लव शासक महेंद्र वर्मन फर्स्ट को हराता है और फिर नरसिंह वर्मन फर्स्ट से ये हारता है, ठीक है। इस प्रकार से हमने आपको इसके बारे में अच्छे से पढ़ाया था, आप पहले वाले वीडियोस को देखिएगा। कालांतर में उसी ने यहाँ एक स्वतंत्र चालुक्य वंश की स्थापना की जिसे पूर्वी चालुक्य वंश कहा जाता है। जल्दी ही यह एक स्वतंत्र राज्य बन गया तथा विष्णुवर्धन ने वेंगी के पूर्वी चालुक्य वंश की स्थापना की, ठीक है। कई बार उत्तराधिकार के प्रश्न पर यह राज्य राष्ट्रकूटों, चोलों तथा कल्याणी के राज्यों के बीच भी, कल्याणी के जो चालुक्य हैं उनके बीच विवाद का कारण बना। मैंने आपको पहले भी बताया कि भाई जो वेंगी के चालुक्य हैं इनको राष्ट्रकूटों, चोलों और कल्याणी के चालुक्यों के साथ भी लड़ाई करनी पड़ी थी, जबकि बादामी के चालुक्य हैं उनको सिर्फ और सिर्फ चालुक्य वंश से, सॉरी पल्लव राजवंश से ही युद्ध करने पड़े थे। और अंत में राष्ट्रकूट आते हैं और जो आपका कीर्तिवर्मन सेकंड है वह राष्ट्रकूटों से हार जाता है और वहां पे बादामी के जो चालुक्य हैं उनका पतन हो जाता है, ठीक है। तो जो आपका विष्णुवर्धन है इसने पृथ्वी वल्लभ, युवराज और विषम विधि उपाधियां धारण की थी और कुब्ज विष्णुवत भागवत जो धर्म है उसका भी अनुयायी था, ठीक है। और जो आपका कुब्ज विष्णुवर्धन है इसने 615 से तैतीस ईस्वी तक शासन किया था। तो यह आपका था कुब्ज विष्णुवर्धन जिसने वेंगी के चालुक्य राजवंश की स्थापना की थी। और इसके बाद आता है जयसिंह प्रथम जो 633 से छह ईस्वी तक शासक रहता है और ये विष्णुवर्धन का पुत्र था। इसने केवल एक सप्ताह तक ही शासन किया था, ठीक है। फिर अगला शासक आता है विष्णुवर्धन द्वितीय। विष्णुवर्धन द्वितीय इसने छह से छह सौ बहत्तर ईस्वी तक शासन किया था और इसने विषम सिद्धि, मकर ध्वज और प्रलयादित्य जैसी उपाधियां धारण की थी, ठीक है, विष्णुवर्धन सेकंड ने। इसके बाद आता है मंगी युवराज जो छह सौ बहत्तर से सत्तानवे ईस्वी तक शासक रहता है। ये विष्णुवर्धन सेकंड का पुत्र था, ठीक है। और इसने विजय सिद्धि तथा सर्वलोकाश्रय, इसको विजय सिद्धि और सर्वलोकाश्रय भी कहा जाता है। कई बार पूछ लेते हैं कि भाई विजय सिद्धि और सर्वलोकाश्रय किसे कहा जाता है, तो वह आपका मंगी युवराज और ये विष्णुवर्धन सेकंड का पुत्र होता है। और इसके बाद आता है आपका कोकुली विक्रमादित्य। तो जो ये कोकुली विक्रमादित्य, और इसके बाद आता है विष्णुवर्धन तृतीय, जो 710 से 746 ईस्वी तक शासक रहता है। अब देखिएगा जो विष्णुवर्धन तृतीय है, यह है कोकुली विक्रमादित्य का बड़ा भाई था, ठीक है। इसके बाद आता है विजयादित्य प्रथम। तो विजयादित्य प्रथम है, यह है विष्णुवर्धन तृतीय का पुत्र था और यह है सात सौ छियालीस से सात सौ चौसठ ईस्वी तक राजा रहा था। इसने त्रि त्रिभुवनाकुश और विजयादित्य जैसी उपाधियां धारण की। उसके समय में बादामी के चालुक्य वंश का राष्ट्रकूटों ने उन्मूलन कर दिया। तो ये राष्ट्रकूट भी मैंने आपको बताया था कि भाई जो राष्ट्रकूट है ये एक दक्षिण भारत की एक महत्वपूर्ण राजवंश था और इसका जो संस्थापन करता वह दंती दुर्ग था। और राष्ट्रकूट हैं, इन्होंने मतलब बादामी के चालुक्य वंश का उन्मूलन किया था। किसके काल में? बादामी के चालुक्य शासक कीर्तिवर्मा सेकंड के काल में, ठीक है। इसके बाद राष्ट्रकूटों का वेंगी के पूर्वी चालुक्यों के साथ संघर्ष प्रारंभ हुआ था, ठीक है। अब अगला जो शासक है वो आता है विष्णुवर्धन चतुर्थ, जो सात सौ चौसठ से सात सौ निन्यानवे ईस्वी तक होता है। वेंगी के चालुक्य शासक विजयादित्य प्रथम के बाद उसका पुत्र विष्णुवर्धन चतुर्थ है, वह राजा बना। इस समय राष्ट्रकूट वंश में कृष्ण प्रथम का शासन था, ठीक है। तो जो विष्णुवर्धन चतुर्थ है, इस, इसके समय में राष्ट्रकूट वंश का शासक कौन था? कृष्ण प्रथम था। उसने अपने पुत्र गोविंद द्वितीय को वेंगी के चालुक्य राज्य पर आक्रमण करने के लिए भेजा था। तो पहला राष्ट्रकूटों का पहला शासक था दंती दुर्ग, और दंती दुर्ग के कोई संतान नहीं थी, तो उसका चाचा कृष्ण प्रथम है वह शासक बनता है। और ये चालुक्य शासक विष्णुवर्धन चतुर्थ के समय में होता है और इसका बेटा गोविंद द्वितीय होता है। तो गोविंद द्वितीय को राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम है वह है चालुक्य राज्य पर आक्रमण करने के लिए भेजता है और इस युद्ध में विष्णुवर्धन चतुर्थ है वह हार गया था। राष्ट्रकूट वंश के राजा ध्रुव ने एक बार फिर से वेंगी पर आक्रमण किया और इसमें भी विष्णुवर्धन चतुर्थ हार जाता है। उसने अपनी पुत्री शीतल महादेवी का विवाह भी ध्रुव के साथ कर दिया था, ठीक है। तो पहले कौन आता है? कृष्ण प्रथम का बेटा गोविंद द्वितीय आता है यहाँ पर आक्रमण करने के लिए, इससे भी विष्णुवर्धन हार जाता है। फिर जो राष्ट्रकूट वंश का राजा ध्रुव वह आता है, उससे भी यह हारता है। और जो सी, सील महादेवी है इसका विवाह वह राष्ट्रकूट शासक ध्रुव के साथ कर देता है और सील महादेवी है ये विष्णुवर्धन चतुर्थ की बेटी होती है। वेंगी पर राष्ट्रकूटों का अधिकार ध्रुव के बाद उसके पुत्र गोविंद तृतीय के समय भी बना रहा, क्योंकि उसके लेखों में कहा गया है कि वेंगी नरेश अपने स्वामी की आज्ञाओं का पालन करने करने के लिए सदा तैयार रहता था। तो कहने का मतलब ये है कि जो वेंगी के चालुक्य ज्यादा शक्तिशाली नहीं थे, इनके काल में अधिकतर समय पर अधिकतर समय में क्या रहता है कि राष्ट्रकूटों का ही शासन रहता है, ठीक है।
और अब अगला शासक आता है विजयादित्य तृतीय, जो 848 से आठ सौ बानवे ईस्वी तक शासक रहता है। विजयादित्य ये आपका विजयादित्य तृतीय है। ये विजयादित्य सेकंड के बाद इसका बेटा विष्णुवर्धन पंचम शासक बनता है। इसने 18-20 महीने तक शासन किया था और विष्णुवर्धन के कई पुत्र थे, जिनमें से विजयादित्य तृतीय वह गद्दी पर बैठता है। ठीक है, तो विष्णुवर्धन पंचम का ये पुत्र होता है और विजयादित्य तृतीय एक दिग्विजय शासक था। इसने दक्षिण और उत्तर में अनेक शक्तियों को पराजित किया। इसका सबसे पहला संघर्ष वह नेल्लोर नगर तथा उसके आसपास रहने वाले बोयों से हुआ। मतलब बोई भी एक आ, मतलब जाति थी जो एक लड़ाकू जाति थी। तो वो लड़ाकू जाति के लोग थे जो पहले चालुक्यों की अधीनता स्वीकार करते थे। पहले तो ये क्या चालुक्यों की अधीनता स्वीकार करते थे, लेकिन अब फिलहाल इन्होंने क्या किया कि चालुक्यों पे चालुक्यों पर ही आक्रमण करना प्रारंभ कर दिया था। राजा बनने के पहले ही विजयादित्य ने उनके ऊपर आक्रमण कर उन्हें जीता तथा उनके राज्य को चालुक्य साम्राज्य में शामिल कर लिया था। किंतु विष्णुवर्धन पंचम के मरते ही बोयों ने चालुक्यों की प्रभुसत्ता स्वीकार करने से इनकार कर दिया। विजयादित्य ने उन्हें दंडित करने के उद्देश्य से सेनापति पंडरंग के नेतृत्व में एक सेना को उनके विरुद्ध भेजा। पंडरंग ने उसके दो सुदृढ़ दुर्गों कट्टेम तथा नेलोर, जो दुर्ग थे कट्टेम और नेलोर, इनको नष्ट कर दिया। बोय पराजित हुए तथा विजय करता हुआ पंडरंग तोंड मंडलम की सीमा तक गया तथा पुलकित झील के तट पर जाकर ठहरा। या उसने अपने नाम से एक नगर तथा पंडरंग महेश्वर नाम से शैव मंदिर निर्मित करवाया। इस विजय के फलस्वरूप दक्षिण पूर्वी तेलुगु प्रदेश, जो पहले पल्लवों की सैनिक जागीर था, स्थायी रूप से चालुक्य साम्राज्य में मिला लिया गया। पंडरंग को इस क्षेत्र का राज्यपाल बना दिया गया। इसके बाद पंडरंग ने राहण नामक सरदार को युद्ध में पराजित किया। इन विजयों के परिणामस्वरूप पूर्वी चालुक्यों की शक्ति एवं प्रतिष्ठा में पर्याप्त वृद्धि हुई। विजयादित्य ने पांड्य नरेश को पराजित किया तथा विजयादित्य को पुनः चोल वंश की गद्दी पर बैठा दिया। पल्लव, चोल तथा पांड्य उसे सम, उस समय सुदूर दक्षिण की प्रमुख शक्तियां थी। ठीक है, इन्हें पराजित कर देने के कारण विजयादित्य की धाक है वह संपूर्ण दक्षिण भारत में फैल गई थी। और दक्षिण में अपनी विजय पताका फहराने के बाद विजयादित्य ने उत्तर की ओर सैन्य अभियान किया। इसमें उसने राष्ट्रकूट नरेश कृष्ण द्वितीय तथा उसके सहयोगी डाहल के कलचुरी शासक शंकरगण की मिलीजुली सेनाओं को पराजित किया था। इस प्रकार विजयादित्य तृतीय वेंगी के चालुक्य वंश का महानतम सम्राट था। उसने अपने साम्राज्य का विस्तार उत्तर में महेंद्रगिरी से लेकर दक्षिण में पुलकित झील तक किया। आठ सौ बानवे ईस्वी में विजयादित्य तृतीय का देहांत हो गया था। ठीक है, अब आता है आपका भीम प्रथम। तो विजयादित्य तृतीय के बाद उसका भतीजा शासक बनता है। इसकी जो प्रारंभिक स्थिति है ये संकटपूर्ण थी और इसके चाचा तथा परिवार के जो अन्य सदस्य थे उन्होंने इसका विरोध किया था। तो इसका चाचा कौन था? युद्धमल। इसने राष्ट्रकूट नरेश कृष्ण द्वितीय से सहायता मांगी थी कि भाई भीम प्रथम को राजा नहीं बनाना है। कृष्ण ने विजयादित्य तृतीय के हाथों हुई अपनी पराजय का बदला लेने के लिए तुरंत एक सेना भेजी। कहाँ पर? वेंगी में भेजी। और भीम कृष्ण द्वितीय के सामंत वटेक द्वारा पराजित हुआ तथा बंदी बना लिया गया। कृष्ण द्वितीय के सैनिकों ने गुंटूर तथा नेलोर तक दक्षिण में चालुक्य राज्य को रोंद डाला, किंतु राष्ट्रकूटों की विजय स्थायी नहीं रही। पूर्वी चालुक्यों के कुछ स्वामी भक्त सामंत थे और जो सहायक थे उन्होंने मुद्दू गोंड के चालुक्य शासक कुसुमायुध के नेतृत्व में संगठित होकर आक्रमणकारियों का सामना किया तथा उन्हें अपने राज्य से बाहर भगा दिया। उसके बाद भीम प्रथम ने आठ सौ बानवे ईस्वी में वेंगी का सिंहासन प्राप्त किया। राज्यारोहण के बाद उसने विष्णुवर्धन की उपाधि धारण की। किसने? भीम प्रथम ने। किंतु वह शांतिपूर्वक शासन नहीं कर सका। कुछ समय बाद कृष्ण सेकंड ने अपने सेनापति दंडेश गुंडे के नेतृत्व में पुनः एक सेना चालुक्य राज्य पर आक्रमण करने को भेजी। इसमें राष्ट्रकूटों की मदद के लिए लाट तथा कर्नाटक प्रदेश की सेनाएं भी थी। भीम तथा उसके पुत्र इरिम तुंगंड ने निर्वधपुर में राष्ट्रकूट सेनाओं को पराजित किया। इसके बाद पेरू वंगुरु ग्राम में राष्ट्रकूटों तथा चालुक्यों में पुनः युद्ध हुआ। इस युद्ध में भी भीम प्रथम की विजय हुई, किंतु उसका पुत्र मारा गया। उधर राष्ट्रकूट सेनापति <clears throat> दंडेश भी वीर गति को प्राप्त हुआ। इस प्रकार भीम ने अपने राज्य को राष्ट्रकूटों के आक्रमण से सुरक्षित बचा लिया। और जो आपका यह है भीम प्रथम, ये शिव का उपासक था और उनकी उपासना के लिए इसने कई मंदिर भी बनवाए। उसने 922 ईस्वी तक राज्य किया था। ठीक है, अब अगला शासक आता है विजयादित्य चतुर्थ। तो जो विजयादित्य चतुर्थ है भीम प्रथम के बाद शासक बनता है और इसने केवल छह माह तक ही शासन किया था। तो जो विजयादित्य चतुर्थ है इसने भी राष्ट्रकूट सेना को पराजित किया। कलिंग के गंगवंश के साथ भी इसका संघर्ष हुआ था। राजा बनने के बाद उसने एक सेना के साथ कलिंग राज्य पर आक्रमण किया। कृष्णा नदी के दक्षिण में विरजापुरी में उसका कलिंग की सेना से युद्ध हुआ। इसमें यद्यपि विजयादित्य की सेना की जीत हुई, लेकिन वह स्वयं युद्ध भूमि में मारा जाता है। अब आता है अगला शासक अम्म प्रथम। तो ये विजयादित्य चतुर्थ का बड़ा पुत्र था। इसके समय में वेंगी के चालुक्यों की स्थिति वह नाजुक बनी हुई थी, अर्थात कमजोर थी। अम्म प्रथम ने राज महेंद्र तथा सर्व लोकाश्रय की उपाधियां धारण की थी और इसने कुल सात वर्षों तक अर्थात 22 से नौ सौ उनतीस ईस्वी तक राज्य किया था, लेकिन ये ज्यादा अपने साम्राज्य को विस्तृत नहीं कर पाता है।
अब देखिएगा अम्म प्रथम के बाद जो अल्पकालीन शासक आते हैं जिन्होंने बहुत ही लिमिटेड समय के लिए शासन किया था, वो देखिएगा कौन कौन थे। सबसे पहले आता है विजयादित्य पंचम, तो ये केवल पंद्रह दिनों तक ही राजा बना था। और इसके बाद आता है ताल, तो ताल नामक जो शासक है ये युद्धमल सेकंड का पुत्र था। और इसके बाद आता है विक्रमादित्य सेकंड, इसके बाद आता है भीम द्वितीय, फिर आता है युद्धमल द्वितीय, और फिर ये जो अगला एक और शासक था भीम सेकंड, इसने तो देखिएगा पहले मैं आपको बताऊंगी ये जो आपका है युद्धमल सेकंड, तो युद्धमल सेकंड है, इसने सात वर्षों तक शासन किया था, लेकिन ये नाममात्र का ही शासक था और इस पर राष्ट्रकूटों का प्रभाव था और पूरे चालुक्य जो राजवंश है उसमें अराजकता फैली हुई थी, ठीक है। फिर आता है आपका भीम सेकंड, तो भीम सेकंड है विजयादित्य फोर्थ का पुत्र था, इसने राष्ट्रकूट सेनाओं को अपने साम्राज्य से बाहर भगाया, ठीक है। अब जो जितने भी अल्पकालीन शासक है ना, इनके काल में राष्ट्रकूटों ने अपना प्रभाव जमा रखा था, लेकिन जैसे ही भीम सेकंड आता है ये है राष्ट्रकूटों को अपने साम्राज्य से बाहर भगा देता है और युद्धमल को हटाता वहां से तथा 935 ईस्वी में वेंगी का शासक बन बैठता है। भीम की सफलता में राष्ट्रकूट राज्य में जो फैली अव्यवस्था का विशेष योगदान रहा। मतलब जो उधर होता क्या है, जो राष्ट्रकूट राज्य है ना वहां पर भी अव्यवस्था फैली हुई थी, तो इसका फायदा उठाता है भीम सेकंड, ठीक है। 930 ईस्वी में गोविंद के शासन के विरुद्ध उसके कुछ उच्च अधिकारियों ने बड्डे तथा उसके पुत्र कन्नर के नेतृत्व में विद्रोह कर दिया था। मतलब ये कहानी कहाँ की है, राष्ट्रकूट राजवंश की, वहां पे क्या अव्यवस्था फैली हुई है। इनका साथ कुछ अन्य सामंतों ने भी दिया। गोविंद उन्हें दबा नहीं सका तथा विद्रोह बढ़ता गया। इसी का लाभ उठाते हुए भीम ने अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी तथा वेंगी में पड़ी हुई राष्ट्रकूट सेना को पराजित कर बाहर भगा दिया। युद्धमल के सामने हथियार डालने के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं था। भीम ने बारह वर्षों तक शासन किया। उसने विष्णुवर्धन, लोकाश्रय, राज मार्तंड, त्रिभुवनांकुश जैसी उपाधियां धारण की थी। उसने विजयवाड़ा में मल्लेश्वर स्वामी का मंदिर भी बनवाया था, ठीक है। अब देखिएगा अगला शासक आता है अम्म द्वितीय। यह भीम सेकंड का पुत्र था। इसे राज महेंद्र तथा विजयादित्य भी कहा गया है। अम्म सेकंड के राजा बनने के बाद युद्धमल द्वितीय के पुत्रों बादप तथा ताल द्वितीय ने, जो पिता की मृत्यु के बाद राष्ट्रकूट दरबार में भाग गए थे, कृष्ण तृतीय की सहायता पाकर वेंगी पर आक्रमण इन्होंने कर दिया। अम्म सेकंड के कुछ अधिकारी भी उनसे जा मिले। मजबूर होकर अम्म को गद्दी छोड़नी पड़ी तथा बादप ने वेंगी पर अधिकार कर लिया। उसने अपना नाम विजयादित्य रखा। उसके बाद उसका छोटा भाई विष्णुवर्धन नाम से राजा बना, किंतु वह अधिक समय तक शासक नहीं बन सका और अम्म द्वितीय ने अपने उच्चाधिकारियों की सहायता से ताल को युद्ध में मारा और पुनः वेंगी के राज सिंहासन पर अधिकार कर लिया। किंतु उसकी स्थिति अधिक समय तक सुरक्षित नहीं रही तथा उसे राष्ट्रकूटों के संकट का सामना करना पड़ा। राष्ट्रकूट नरेश कृष्ण तृतीय ने 950 ईस्वी में चोल राज्य को जीतने के बाद अपनी सेना वेंगी विजय के लिए भेजी। उसने अम्म के सौतेले भाई दानार्णव को अपनी ओर मिला लिया। अम्म पराजित हुआ तथा उसने भागकर कलिंग में शरण ली। कृष्ण ने अपनी ओर से दानार्णव को वेंगी की गद्दी पर आसीन करवाया। कुछ समय बाद अम्म ने वेंगी पर फिर अधिकार कर लिया तथा 970 ईस्वी तक शासन करता रहा, किंतु अंत में दानार्णव द्वारा अम्म को पराजित कर मार डाला गया। अब आता आपका दानार्णव। तो ये ये संघर्ष में उलझा रहा था और इसने तीन वर्षों तक शासन किया। अम्म सेकंड के पुत्र चोट भीम ने इसकी हत्या कर दी थी, ठीक है। तो दाना दानार्णव है, इसके साथ ही वेंगी में चालुक्य वंश का शासन पुनः स्थापित हुआ। इसने वेंगी में बारह वर्षों तक शासन किया। इसे चालुक्य नारायण, चालुक्य चंद्र, विष्णुवर्धन आदि नामों से भी जाना जाता है। जीवन पर्यंत चोलों की दीनता ये स्वीकार करता रहा। कल्याणी के पश्चिमी चालुक्य वंश के एक लेख से पता चलता है कि वहां के शासक सत्याश्रय ने बायलन बायलनबी के नेतृत्व में एक सेना वेंगी पर आक्रमण करने को भेजी। इसने शक्ति वर्मा को हरा दिया था, किंतु राजराज चोल ने उसकी सहायता की। चोल सहायता से वह अपना राज्य सुरक्षित रखने में सफल हुआ। 1011 ईस्वी तक शक्ति वर्मा ने शासन किया। उसकी मृत्यु के बाद उसके छोटे भाई विक्रमादित्य ने सात वर्षों तक शांतिपूर्वक शासन किया। अब देखिएगा दानार्णव के काल में क्या होता है कि राष्ट्रकूट हैं वो तो हैं ही हैं, अब क्या है कि चोल भी आ रहे हैं, ठीक है। और चोल भी दक्षिण भारत का एक शक्तिशाली राजवंश था। और अब क्या होता है कि जो दानार्णव है यह है शक्ति वर्मा को हराता है और इससे सहायता लेता है किससे, चोल शासक राजराज से, ठीक है। अब देखिएगा राजराज नरेंद्र 1018 ईस्वी में विमलादित्य की मृत्यु के बाद उसका ज्येष्ठ पुत्र राजराज नरेंद्र वेंगी का राज्य बना। उसे अपने अनुज अर्थात छोटे विजय भाई विजयादित्य के विरोध का सामना करना पड़ा, लेकिन चोल शासक राजेंद्र की सहायता से उसने वेंगी की गद्दी पर अधिकार कर लिया। दोनों भाइयों का संघर्ष जारी रहा। विजयादित्य का समर्थन कल्याणी के चालुक्य कर रहे थे। देखिएगा इनमें कौन आ रहा है, अभी कल्याणी के चालुक्य भी आ रहे हैं। उनकी सहायता पाकर विजयादित्य ने 1030 ईस्वी में वेंगी की गद्दी भी प्राप्त कर ली, किंतु 1035 में राजराज ने पुनः गद्दी प्राप्त कर ली। उसके समय में कल्याणी के चालुक्य शासक सोमेश्वर ने वेंगी पर आक्रमण किया। राजराज के समर्थन में राजेंद्र चोल ने अपनी सेना भेजी। चोल चालुक्य सेनाओं में युद्ध हुआ।
जिसका कोई परिणाम नहीं निकला। कुछ समय बाद सोमेश्वर ने वेंगी पर पुनः आक्रमण किया तथा उसे जीत लिया। राजराज ने चोलों के स्थान पर पश्चिमी चालुक्यों को अपना सम्राट स्वीकार किया। अब आता है अंतिम शासक विजयादित्य सप्तम। तो जो ये विजयादित्य सप्तम है, ये राजराज नरेंद्र का छोटा भाई था। राजराज के बाद ये वेंगी के चालुक्य वंश का अंतिम शासक बना। उसे कल्याणी के चालुक्यों का समर्थन प्राप्त था। राजराज से हारने के बाद उसने कल्याणी में शरण ली थी तथा उसे नोल्मबवाडि का सामंत बनाया गया था। सिंहासन ग्रहण करने के बाद वह अपने पुत्र शक्तिवर्मा सेकंड के पक्ष में उसे छोड़कर पुनः नोल्मबवाडि चला गया। मात्र एक वर्ष के शासन के बाद शक्तिवर्मा चोलों के विरुद्ध लड़ता हुआ मारा गया। इसके बाद विजयादित्य ने वेंगी की गद्दी पुनः प्राप्त कर ली। वह पहले चालुक्य नरेश सोमेश्वर प्रथम के अधीन था। सोमेश्वर ने उसके नेतृत्व में एक सेना दक्षिण की ओर चोलों से युद्ध करने के लिए भेजी। इसी बीच सोमेश्वर की मृत्यु हो जाती है और विजयादित्य को चोलों की दीनता स्वीकार करनी पड़ती है। एक हजार अड़सठ ईस्वी तक वह चोलों के सामंत के रूप में शासन करता रहा। चोल शासक वीर राजेंद्र ने उसे वेंगी का राजा बना दिया। विजयादित्य के भतीजे राजेंद्र ने उसका विरोध किया, किंतु कलिंग के गंग शासक देवेंद्र वर्मा की मदद पाकर उसने वेंगी का राज्य पुनः पा लिया था। उसने एक हजार बहत्तर तिहत्तर ईस्वी तक वेंगी में किसी न किसी प्रकार शासन किया। उसके बाद उसके राज्य पर चेदियों तथा कलिंग के गंगों ने अधिकार कर लिया था। अब देखिएगा ये जो चेदी हैं ये प्राचीन भारत की एक जाति थी और चेदी महाजनपद भी था। ये इन्हीं की एक शाखा ने कलिंग में, इन्हीं चेदियों की एक शाखा ने कलिंग में एक स्वतंत्र राजवंश की स्थापना की थी और लग, ऐसा लगता है कि शायद वो ही राजवंश अब यहाँ पर था। ठीक है, विजयादित्य वेंगी छोड़कर कल्याणी नरेश सोमेश्वर द्वितीय के दरबार में चला गया। उसके साथ ही वेंगी के पूर्वी चालुक्य वंश का अंत हो जाता है। तो देखिए जो चोल हैं यह भी प्राचीन भारत का एक राजवंश था। दक्षिण भारत में नौवीं शताब्दी से तेरहवीं शताब्दी के बीच चोलों ने एक शक्तिशाली हिंदू साम्राज्य का निर्माण किया था। और लास्ट में क्या होता है कि पूर्वी जो चालुक्य थे उनका ये पतन कर देते हैं, ये नाश कर देते हैं और अपने साम्राज्य में इनको मिला लेते हैं। तो 1011 तथा एक हजार तिरसठ ईस्वी के बीच वेंगी में कई छोटे-छोटे राजाओं ने शासन किया, जिसके शासनकाल में कोई भी महत्वपूर्ण कार्य नहीं हुआ और अंत में जो वेंगी का चालुक्य राज्य है ये चोल राज्य में मिला लिया गया था। ठीक है, तो ये था आपका वेंगी के चालुक्य राजवंश का इतिहास। और आगे हम आपको कल्याणी के चालुक्यों के बारे में बताएंगे। तो वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आप लोगों के पास कोई भी सुझाव हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।